bahukijaduitv। कहानी शुरू होती है मीणा से। मीणा की नई नई शादी हुई थी। शादी में मीणा को उसकी माँ ने तोहफे के रूप में एक टीवी दिया था, पर मीणा की सास सरला मीणा को खास पसंद नहीं करती थी। सरला गुस्से में कहती, ये क्या तोहफा दिया तुम्हारी माँ ने, बस एक टीवी? इससे अच्छे तोहफे तो हमारे पड़ोसी ने दे दिया शादी में। तब मीणा उदास मन से कहती, माँ जी, मेरी माँ ने बड़ी मेहनत से पैसा जमा करके ये टीवी दिया है। ये टीवी मेरे लिए बहुत खास है माँ जी। शादी से कुछ दिन पहले ही मीणा की माँ मंजू मीणा के लिए शादी के कुछ तोहफे खरीदने जा रही थी कि तभी कुछ डाकू उससे उसके सारे पैसे छीन लेते हैं और उसे धक्का देकर नीचे गिरा देते हैं। मंजू बहुत उदास हो जाती है। उदास मन से वो अपने घर की तरफ आने लगती है। तभी रास्ते में उसे एक बूढ़े बाबाजी बैठे हुए मिलते हैं। मंजू उदास मन से उनके पास जाती है और उन्हें रोते हुए सारी बातें बताती है। बाबाजी उसकी सहायता करने के लिए मान जाते हैं और उसे एक जादुई टीवी दे देते हैं। घर आके मंजू मीणा की शादी में उसे वो जादुई टीवी दे देती है। मीणा अपनी माँ के इस तोहफे से बहुत खुश होती है और वो उसे अपने ससुराल ले जाती है। फिलहाल हम ये देख पाते हैं कि सरला गुस्से में कहती है, हाँ हाँ मुझे पता है कैसा बेकार टीवी है ये, तू रहे इस टीवी के साथ, मैं तो जा रही हूँ। ऐसा कहकर सरला मीणा के कमरे से चली जाती है। मीणा ये सब सुनकर बहुत उदास हो जाती है। तभी उसका पति राहुल कमरे में आ जाता है। राहुल मीणा से कहता, क्या हुआ मीणा, इतनी उदास क्यों लग रही हो? तब मीणा कहती, नहीं नहीं कुछ नहीं। राहुल फिर कहता, चलो मीणा खाना खाने चलते हैं। मीणा ने भी हामी भरते हुए कहा, ठीक है चलो। मीणा और राहुल खाना खाने चले जाते हैं। खाना खा के जब वो वापस आते हैं तो कुछ देर बातें करने के बाद वे सो जाते हैं। अगली सुबह राहुल तैयार होकर अपने काम पे चला जाता है। राहुल के जाने के बाद मीणा भी घर की सफाई में लग जाती है। मीणा सफाई कर ही रही होती है, तभी उसकी सास सरला गुस्से में कहती है, हम्म, कोई भी काम ढंग से नहीं कर पाती, पता नहीं कैसी लड़की से शादी कर लिया राहुल ने। मीणा कहती, माँ जी मैंने सफाई कर दी है सारी। सरला कहती, देखो तो कैसे जबान लड़ा रही है। मीणा फिर कहती, माँ जी मैं तो बस बता रही थी। सरला कहती है, हाँ हाँ पता है मुझे। ये सब सुनने के बाद मीणा रोते हुए अपने कमरे में चली जाती है। सरला कहती है, हम्म, पता नहीं कैसी लड़की से शादी कर लिया राहुल ने, किसी काम की ही नहीं है। दहेज में भी क्या लेके आई, बस एक टीवी। मुझे तो ये टीवी बिल्कुल भी पसंद नहीं। सरला ये सब बड़बड़ाने के बाद दोपहर का खाना बनाने चली जाती है।
उधर दूसरी तरफ मीणा अपने कमरे में रोते हुए बिना खाना खाए ही सो जाती है। फिर शाम के वक्त राहुल घर आ जाता है। घर आकर राहुल मीणा को उदास देखकर उसका कारण पूछता है, परंतु मीणा उसे कुछ भी नहीं बताती है। थोड़ी देर बाद राहुल खाना खाने चला जाता है। खाना खाने के बाद राहुल और मीना सो जाते हैं। अगली सुबह सरला मीणा और राहुल के उठने से पहले उनके कमरे में चली जाती है। सरला गुस्से में कहती है, आज तो मैं इस टीवी को उठा के बाहर फेंक दूंगी, तब इस मीणा को पता चलेगा। सरला उस टीवी को निकालने की कोशिश करती है कि तभी वो टीवी उसे कैद कर लेता है। सरला चिल्लाने लगती है, बचाओ बचाओ मुझे, बचाओ। सरला की आवाज सुन के मीणा और राहुल दोनों जाग जाते हैं और सरला को टीवी में कैद देख दोनों चौंक जाते हैं। तभी राहुल कहता, माँ तुम टीवी में कैसे कैद हो गई हो? तब सरला कहती है, बचाओ मुझे, बचाओ, कोई तो इस टीवी से बाहर निकालो मुझे। तब टीवी कहता, नहीं नहीं, मैं इसे बाहर नहीं निकालूंगा, तुम्हारी माँ ने मीणा के साथ बहुत गलत किया है। तब सरला कहती, मुझे माफ कर दो मीणा, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, मुझे माफ कर दो। मीणा हाथ जोड़ते हुए कहती है, ए जादुई टीवी, कृपया करके माँ जी को माफ कर दीजिए। तब जवाब में टीवी ने कहा, ठीक है ठीक है, मैं इन्हें माफ कर देता हूँ। तभी सरला टीवी से बाहर आ जाती है और मीणा से रोते हुए माफी मांगती है। मीणा भी उसे माफ कर देती है। उस दिन के बाद से सरला मीणा के साथ अच्छा बर्ताव करती है और दोनों सास और बहू साथ मिलकर खुशी से रहने लगते हैं। इस तरह कहानी का अंत हो। आशा करते हैं कि कहानी अच्छी लगी होगी आपको। जो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें और आगे भी ऐसी कहानियां सुनते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे आपसे एक नई कहानी के साथ। धन्यवाद।